हेलो यव्रिवान नमस्कार हिंदी कख्षा में आप सब का स्वागत है बच्चो आज की ये कख्षा में हम कहानी सीखेंगे जिसका नाम है लोब का परिनाम ठीके बच्चो आप सबको कहानी पसंद है ना आभी हम शुरू करें बच्चो आज का हमारा विशे है पार्ट पांच लोब का परिनाम बच्चो यह ये कहानी है हम सबसे पहले चित्रों की सहायता से कहानी को बोलना सीखेंगे यह ये नीथी कथा है बच्चो ये गाव में एक किसान रहता था उसके पास एक बतक थी वह बहुत सुन्दर थी वह रोज एक सोने का अंडा देती थी किसान सोने के अंडे को बाजार ले जाकर बेशता था बहुत सारा पैसा जमा करता था वह बहुत सुख में जीवन बिताता था एक दिन किसान के मन में लालश पैदा हो गया वह सोचने लगा बतक रोज एक एक सोने का अंडा देती है ना जाने इसके पेट में कितने सोने के अंडे होंगे अगर मैं येखी बार सारे ले लूँगा तो उन्हें बेचकर मैं जल्दी ही धन्वान बन जाओंगा ऐसा सोचकर उसने एक छूरा लाया बतक के पेट को छूरे से काट दिया बच्चो वह क्या देखता है बतक के पेट के अंदर कोई भी सोने का अंडा नहीं था यह देकर किसान चिला उठता है ए भगवान मैंने ये क्या कर दिया इसके तो पेट में कोई भी सोने का अंडा नहीं है बच्चो देखता है वह बतक तडब तडब कर दर्द के मारे मर गई तो बच्चो आज की हमारी कहानी का नाम है लोब का परिणाम जैसे के अभी आपने सुना किसान ने लोब किया तो उसको क्या मिला बच्चो कुछ भी नहीं मिला अगर वह लालच ना करता तो रोस एक-एक अंडा उसको मिलता था वह उस अंडे को बेचकर धन्वान बन सकता था फर इसकी लालच की वज़े से वह येक अंडा भी अब नहीं मिलेगा इसलिए बच्चो कहते हैं लालच बुरी बला है लालच कभी नहीं करना चाहिए तो बच्चो आज का हमारा पार्ट है लोग का परिणाम यहीए कहानी है अभी हम पार्ट द्वारा कहानी को सीखेंगे ठीक है बच्चो ये गाउ में ये एक किसान रहता था किसान का मतलब होता है फार्मर बच्चो ठीके फार्मर को किसान कहते हैं वह यह पतक को पालता था पतक का मतलब दक और भूस होता है बच्चो ठीके वह हर दिन यह सोने का अंडा देती थी सोना मिन्स गोड, अंडा मिन्स एग, वो सोने के अंडे को बेचकर, बेचना मिन्स सेल, बेचकर बोहुत पैसे जमा करता था, वो बोहुत ही सुखमय जीवन बिताता था, ये गाव में एक किसान रहता था, A farmer lived in a village, वो एक बतक को पालता था, he used to keep a duck, वो हर दिन एक सोने का अंडा देती थी, She lays a golden egg every day, वो वो सोने के अंडे को बेचकर बोहुत पैसे जमा करता था, वो बोहुत ही सुखमय जीवन बिताता था, He used to collect a lot of money by selling that golden egg, he lived a very happy life. बच्चों, एक बार दुबारा सुनिये, ये गाव में एक किसान रहता था, वो एक बतक को पालता था, वो हर दिन एक सोने का अंडा देती थी, वो उस सोने के अंडे को बेचकर बोहुत पैसे जमा करता था, वो बोहुत ही सुखमय जीवन बिताता था, ये दिन किसान के मन में लालच, लालच का मतलब ग्रीड होता है बच्चों, लालच पैदा हुआ, उसने सोचा बतक के पेट में, पेट का मतलब स्टमक होता है बच्चों, पेट में कई सोने के अंडे होंगे, सब अंडे एक ही बार मिले से धन्वान बन जाओंगा, दुबारा सुनिये, एक दिन किसान के मन में लालच पैदा हुआ, उसने सोचा बतक के पेट में कई सोने के अंडे होंगे, He thought that there would be many golden eggs in the stomach of the duck, सब अंडे एक ही बार मिलने से धन्वान बन जाओंगा, By getting all the eggs at once, I will become rich, एक और बार सुनिये, एक दिन किसान के मन में लालच पैदा हुआ, उसने सोचा बतक के पेट में कई सोने के अंडे हुँगे, सब अंडे एक ही बार मिलने से धन्वान बन जाओंगा, One day, Greed was born in the mind of the former, He thought that there would be many golden eggs in the stomach of the duck, By getting all the eggs at once, I will become rich, किसान एक छूरा लाया, छूरा इसका मतलब होता है नाइफ, किसान एक छूरा लाया, The farmer brought a knife, उसने बतक के पेट को काट डाला, He cut off the belly of the duck, मगर उसके पेट में एक भी सोने का अंडा नही मिला, But even single golden egg was not found in her stomach, बतक के शरीर से हून बहनिकला, Blood gushed out from the body of the duck, व तड़ब तड़ब कर मर गई, She died in agony, Kisaan अपनी गलती पर बहुत पच्च्टाया, पर अब क्या लाब? The farmer regretted his mistake, But what is the use now? अच्चो, एक बार हम प्याराग्राफ को दोबारा पड़ेंगे, Kisaan एक चूडा लाया, उसने बतक के पेट को काट डाला, मगर उसके पेट में एक भी सोने का अंडा नहीं मिला, बतक के शरीर से फून, फून माने ब्लेट बच्चो, पून बह निकला, वा तडब तडब कर मर गई, किसान अपनी गल्ती पर बहुत पच्चताया, पर अप क्या लाब? च्चताया है। यूस नाव बच्चों ये थी आज की कहानी जिसका नाम है लोब का परिणाम बच्चों हमें इस पार्ट से यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए क्योंकि लालच बुरी बला होती है इसका मतलब होता है greed is evil बच्चों अभी हम शब्धों को पढ़ेंगे शब्धात लालच ग्रीट हून बलेट बतक धक किसान फार्मर अंडा एक जीवन लाइफ सुखमय प्लेजंट गाउं विलेच पेक स्टमक धन्वान रिच्मान गल्ती मिस्टेक पचताना रिग्रेट चूरा knife, sona, goad. Shall we repeat once again? लालच ग्रीड, कुन, बलेट, बतक, जग, किसान, फार्मर, अंडा, एक, जीवन, लाइफ सुखमय प्लेजंट गाउं विलेच, पेक स्टमक धन्वान रिच्मान गल्ती मिस्टेक पचताना रिग्रेट छूरा, knife, sona, goad. बच्चों, आज की हमारी कक्षा यहीं पे समाप्त होती है, हम अगले कक्षा में इससे मिलेंगे एक नए पार्ट के साथ, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद.